सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वादी होरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें इस कहानी की लेखी का है सोनिया सैनी अमवस्या की काली रात थी शहर से बहुत दोर एक निरजर पहाडी के शमशान भूमी में उसने जमिन पर कुछ ज्यामेतिया कृतिया खीच कर उनमें मानव खोपडी, सिंदूर, नारियल, तेल, रक्त-पुश्प और अक्षद रखे हुए थे आखे बंद करके वो मंत्र बुद्बुदा रहा था बीच बीच में वो खोपडी के ओपर अक्षद सिंदूर और पुश्प चड़ाता तो खोपडी खुद बखोद अपने स्थान पर कमपन करने लगती उसे देखकर ऐसा लग रहा था वो किसी बहुत बड़ी शक्ति को सिद्ध करने का प्रयास कर रहा है उसे इसी तरह साधना में लीन बैठे चार गंटे बीच चुके थे अचानक शमशान भूमी के आसपास का महौल बदलने लगता है अभी तक आसमान में चमकते तारे भी मानो अबडर से बादलो की ओट में दुबग गए थे एकाएक वहाँ तेज आंधी चलने लगी किन्तु साधक पर उस आंधी का कोई प्रभाव नहीं पड़ा उसके माथे पर चिंता या भाय की कोई लकिर नहीं ओवरी आसपास की पेड़ इस बहंकर आंधी में तूट तूट कर गिर रहे थे किन्तु उसकी साधना के शक्ती ऐसी थी कि जमिन पर बिच्छा उसकी तंत्र साधना का एक भी सामान टस से मसने हुआ देखते ही देखते वहाँ मुसलाधार बरसाथ शुरू हो गई साधक अभी भी लगातार अपने मंत्र बुद्बुदा रहा था आंधी और बरसाथ के साथ वहाँ का तापमान शुन्य जितना ठंडा होने लगा एक लंगोट की अतिरिक तो साधक के शरीर पर कोई वस्त्र नहीं थे हाल कपाती ठंड में भी वह भाव शुन्य सा अपनी साधना में लिरने था थंड से उसका शरीर नीला पढ़ रहा था किन्तो उसके चेहरे पर अभी भी कोई भाव नहीं आ रहे थे तभी वाता बरन में एक साथ कहीं सारे प्रेतों के हसने रोने की बहानक आवाजे गूंजने लगी अब तो शम्शान के दूसरी छोर पर गुप्त कैमरा लगा कर वीडियो रिकॉर्ड करते अनय के हाथ पाउं भी ठंडे पढ़ने लगे थे उसने कैमरे में देखा तूसे अब अगोरी साधक के आसपास बहुत सारी बेहानक आकृतिया घूमती नजर आने लगी इससे आगे रिकॉर्ड करने की हिम्मत अब अनय के अंदर नहीं बजी थी उसके हाथ पैर कप कपा रहे थे लेकिन इस समय वो वहाँ से बाहर भी नहीं निकल सकता था क्योंकि हर तरह प्रेद गूम रहे थे और किसी भी सामान्य व्यक्ति का खुली आँखों से प्रेद देख लेना खून जमाद देने के लिए काफी होता है अनय एक ब्लॉगर था अपने यूट्यूब चैनल पर अद्भूत घटनाओं को दिखाने के कारण उसके पास तीन मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर थे अभी तक उसने अपने चैनल पर कहीं सारे ढोंगी तांत्री को जहाओ का परदाफाश किया था उसके दिमाग में हर समय यही चलता रहता कि कैसे उसका चैनल ट्रेंडिंग रहे यार अमित मेरे पास एक आइडिया है तुझे पता है इस साल महा कुम लगने वाला है वैसे भी यह बारा साल में एक बार लगता है क्यों ना हम लोग भी जाकर वहाँ वीडियो रिकॉर्ड करें मैंने सुना है बड़े-बड़े साधू तपस्वी कुम में जरूर आते है अरे यार ये हमारे चैनल के लिए कुछ अलग होगा क्या कहता है अरे यार मुझे तो तेरा ये आइडिया उतना है हैपनिंग नहीं लग रहा है कौन देखेगा तेरा महा कुम योध को इन सब में कोई इंट्रेश नहीं है अरे जहां तक मैं सोच रहा हूँ तो वहां तक पहुँची नहीं रहा है तो बस सामान बाद हम चल रहे हैं बस अनय और अमिद महा कुम से ब्लॉगिंग करने के लिए कुमुद राज पहुँच गये थे नदी किनारे पहुचकर उन्हें कहीं सारे जटाधारी साधू लंगोट पहने दिखाई दिये उनके हाव भाव रहन सहन कुछ अजीब सा था अमिद देख वो सब साधू संद उधर बैठे हैं मैं उनसे बात करने जा रहा हूँ तो चुप-चाप रिकॉर्ड कर लेना बस अरे भाई मुझे तो उन्हें देख कर ही डर लग रहा है क्या-क्या करता है तो इस ब्लॉगिंग के चक्कर में लेने के देने ना पड़ जाए कहीं अमिद की बात को इग्नॉर करते हुए अनै बाबा के पास भाहाँ जाता है बाबा, आपने वस्तर कुम नहीं पहन रखे है ये आपके समाज का कोई विशेस रिवाज है क्या हम अघधोर पंथी है ये दिशाए ही हमारे वस्तर है और शम्शान भुमी हमारा घर आप लोगों का मन नहीं करता हमारे जैसे फैशनेबल ड्रेस पहनने का, मोबाइल चलाने का ये आज मरवाएगा, पता नहीं क्या नाप शनाप बक रहा है तुम मों के बंधन में फसे अज्ञानी बालक हो, हम साधक है, तपस्वी है हमारे ज्ञान और विवेक को समझना तुम्हारे बसका नहीं बाबा, प्लीज डोंट माइंड, मतलब गुस्ता मत करिएगा, वैसे क्या साधना किये आपने और एक्चुली ये साधना वादना कुछ होती भी है या आप लोग ऐसे ही इतना कहकर, अने ने हस्ते हुए बाबा को शरारत से आख मार दी तेरी अज्ञानता भरी बातों से मुझे क्रोध नहीं आएगा बालक क्रोध तो मेरे लिए बहुत तुछ चीज है आज तो मैं डाकनी को साधने वाला हूँ क्या कहा डाकनी? वो क्या होती है? क्या बला है ये? आगे के प्रशनों के उत्तर देने की जगा बाबा ने कुछ पल तक क्रोध भरी नजरों से अने को गोरा और फिर वहां से उठकर चल दिये ये सब क्या बच्पना है अने? ये सिद्ध महापुरुश है इनसे इस तरह की बाते नहीं किये जाती भाई श्राप राप दे दिया ना? तो बस गई भैस पानी में अबे तू ये सोच अपने चैनल पर जिब ये वीडियो आएगा तो धमाल मत जाएगा अपना कामी ऐसा है यार और अब मैं यहीं रुकने वाला हूँ आगे के एपिसोड्स भी यहां से शूट करके ही जाऊंगा भाई मैं इन सबसे बाहर हूँ तू अपना देख ले वीव बढ़ाने के लिए मैं अपने धर्म का यूँ मजाग नहीं बना सकता और मेरा सेजिशन मान तू भी चल यहां से अब मुझे तेरी जरूरत नहीं है तू बस एडिटिंग का काम संभाल वीडियो शूटिंग मैं कर लूँगा क्या करने वाला है तू आज रात को मैं बाबा का पीछा करूँगा और उसकी साधना करते समय वीडियो रिकॉर्ड करूँगा अब पूरा भारत देखेगा कि डाकिनी कैसे सिध होती है अनय के सर पर बस अपने चैनल को ट्रेंड करवाने का बहुत सवार था अमित के समझाने पर भी वो उसकी कोई बात सुनने को तयार नहीं था आदे रात को बाबा अपने कहम से निकल कर शिम्षान भूमे की और बढ़ गए अनय भी धीमे कदमों से उनकी पीछे-पीछे हो लिया वहाँ पाँच कर बाबा ने पहले अपनी पूजन सामगरी को मंतरों से सिद्धिया और फिर भी डाकनी मंतर साधना में लेन हो गए अनय के पसी ने तो खोपड़ी को हिलता देखकर ही जूट गए थे फिर भी वो हिम्मत करके वहाँ रुका हुआ था अपने चारों और प्रेतों को यूँ घूमता देखकर अनय को अब बहुत डर लग रहा था उसका हलक भैसे सूखने लगा था एका एक उसने देखा कि बाबा के सामने एक बहुत ही बयानक आकरिती उभरने लगी देरे देरे वो आकरिती एक स्त्री में बदल रही थी वो इस्त्री तकरिबन आठ फिट लंबी थी उसके खुले लंबे बाल हवा में लहरा रहे थे इस्त्री ने काले पारंप्रिक वस्त्र पहन रखे थे और उसका काला लंबा आचल दोर तक जमीन पर फैला हुआ था उसकी आँखें बेहट डरावनी और लाल थी उसके चेहरे के भाव इतने बयानक थे कि अब अनय के लिए वहाँ खड़ा हो पाना कठीन हो रहा था अचानक उस इस्त्री ने अनय की और चेहरा किया और क्रोध में उसकी और देखा भिजली सी गती से वो अगले ही शन थी उसके सामने पहुँच गई थी ये देखकर अनय के हाथों से कैमरा चूट कर नीचे गिर गया और वो डर से वही बेहोश हो गया अगले दिन सुबह उसकी आँख खुली तो वो अमीद के सामने होटेल रूम में था हो गई तेरी मसालेदार रिकॉर्डिंग पूरी ये अभी भी कुछ बाकी है और हाँ भाई होटेल आकर भी तो सोच सकता था शमसान में कौन सोता है मजाक मत कर यार जो मैंने कल रात देखा उसे बताने में भी मेरी आत्मा काँ पर रही है तू बस देखे भी ना कैमरे से पूरा वीडियो डिलिट कर दे अभे कुछ रिकॉर्डिंग होगा तभी तू डिलिट करूँगा कुछ नहीं है तेरे कैमरे में अभे तुने सोने के अलावा कुछ किया है वहाँ या भूतों के साथ नाइट आउट करने में बीजी रहा बस सुबह तक भी जब तू नहीं लोटा तो मैं चिंता में शमसान की और बढ़ गया वहाँ जाकर देखा तो जनाब मुह खोले पड़े हुए है हो गया अडवेंचर ट्रीप यह कुछ और भी वाकी है अनय अमित की बात सुनकर गहरी सोच में पढ़ गया था ऐसा कैसे हो सकता है कि कैमरे में कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हुआ उसने तो सब कुछ रिकॉर्ड किया था उसी रात फ्लाइट लेकर दुनों मुंबई लॉट आये थे रात के तीन बज रहे थे अनय अपने कमरे में सोया हुआ था तब उसे अपने पैरों में कुछ संसनाहट से महसूस होने लगी दीरे-दीरे ये संसनाहट पूरे बदन में फैलने लगी थी अब ये संसनाहट उसकी बरदास्च से बाहर हो रही थी अनय ने जटके से चादर को दूर खिट कर देखा उसके शरीर पर एक दो नहीं साइकलो छिपकलिया रेंग रही थी ये दिश्य देखकर अनय पूरी ताकत लगा कर चिल लाया और मिनट के चौधाई हिस्से से भी पहले कूद कर बेट से नीचे उतर गया चीखते हुए वो उन छिपकलियों को खुद से दूर भगा रहा था उसके जिस्म का रोआ रोआ डर से काप रहा था अभी भी उसे लग रहा था जैसे उसके शरीर पर छिपकलिया रेंग रही हो वो बेसूध होकर अपने जिस्म को खरोच रहा था उसने अपनी टी-शेट और पजामा भी उतार कर फेंग दिया था अचानक उसके ध्यान आसपास की दिवार उपर गया ये कौन सी जगा है? मैं यहां कैसे आ गया? इतनी बद्बुदार गंदी कीड़े मौकोडों से भरी जगा लेकिन मैं यहां कैसे? अनय अपने कमरे में ना होकर किसी अजीबो गरीब सी जगा पर था यहां दिवारे, फर्ष, हर तरप काई जमी थी अंधेरे कमरे में जगा जगा से बद्बुदार पानी टपक रहा था आसपास असंख्य कीड़े मौकोडे रेंग रहे थे अनय घवरा कर यहां से वहां दौर रहा था लेकिन वहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता उसे नजर नहीं आ रहा था दिरे दिरे आसपास घूरते कीड़े मौकोडे अनय के शरीर पर चढ़ने लगे थे अनय अब जोर जोर से रोने लगा था कोन है यहां, मुझे यहां कोन लेकर आया है, जाने दो मुझे, जाने दो कांपते हुए वो वहीं जमीन पर बैठ कर अपना सर गूतनों में चिपा कर सिसकने लगता है अनय उठ यार, अनय उठ जा, प्लीज, क्या हो गया है तुझे, यह क्या हाल बना रखा है अन्य अचानक ही नीन से उठा उसके बदन पर नाम मात्रे के ही कपड़े थे शरीर पर जगा जगा नीले काले निशान बने हुए थे उसके अंदर से गंदी बद्बु आ रही थी अबे, रात में गटर में सोने गया था क्या छे, इतने गंदी स्मेल अपने सामने अमीद को बैठा देखकर फूट फूट कर रोने लगा मेरे साथ कुछ हो रहा है याँ कुछ बहुत अजीब अगर मैं तुझे बता भी दूँ तो भी तू यकिन नहीं करेगा ये कहानी आपको अच्छे लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करें हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करना भूलना मैं